Hey guys, welcome back to the new video. तो गाइस इस वीडियो के अंदर हम एक बहुत ज़्यादा सीरियस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि है भाई एप्पल और iphone के बारे में। भाई बहुत लोग iphone खरीदते हैं BGMI खेलने के लिए और भी काफ़ी चीज़ों के लिए भाई iphone खरीदते हैं, लेकिन यहाँ पे हो चुका है मेरे साथ एक स्कैम, क्योंकि मैंने यहाँ पे iphone 14 plus ख़रीदा था सिर्फ और सिर्फ 4 महीने पहले, और भाई उसके अंदर कुछ दिक्कतें आना शुरू हो गई। दिक्कतें इन the sense कि भाई वो चलते चलते अपने आप ही स्विच ऑफ होने लग गया, और उसके बाद जो एप्पल की तरफ से मुझे सपोर्ट मिला है भाई वो इतना घटिया है, किसी चाइनीज़ कंपनी से भी आप इतना घटिया सपोर्ट जो है वो एक्सपेक्ट नहीं करोगे। तो भाई पूरी वीडियो के अंदर मैं आपको सारे प्रूफ दिखाने वाला हूँ, सर्विस सेंटर से मेरी क्या बात हुई और भाई मेरा फ़ोन की कंडीशन कैसी थी, वो एक बार सिंगल बार नहीं गिरा, और भाई उसके बाद कैसे वो मुझे 60,000 से ज़्यादा का जो है वो बिल बना के देते हैं वारंटी के अंदर, और उनकी जो टीम है वो कोई रिप्लाई तक नहीं देती कि भाई क्या यहाँ पे दिक्कत आ रही है फ़ोन के अंदर। तो गाइज़ पूरी वीडियो देखना, और अगर आप लोग नए हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो गाइज़ चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई लोग जैसा कि आप लोगों ने देखा अभी अभी फ़ोन स्विच ऑफ होके दोबारा से स्विच ऑन हो रहा था। तो मैंने क्या किया, अपने ये प्रॉब्लम लेके मैं सर्विस सेंटर गया। तो मैं पहले इमेजिन के सर्विस सेंटर गया था, तो उन्होंने क्या किया कि भाई वहाँ जाके उन्होंने मेरा फ़ोन रीसेट कर दिया, नई फर्मवेयर डाल दी और मेरे को फ़ोन वापस कर दिया कि भाई अब फ़ोन ठीक हो चुका है। लेकिन मैं जैसे ही घर पर आया 2-3 घंटे वो ठीक चला, और जैसे ही मैंने उसको रेगुलर यूज़ करना शुरू किया, अपने जो डाटा है वो दोबारा डाउनलोड करना शुरू किया, भाई सेम सिचुएशन यहाँ पे आ गई। तो जैसे कि आप लोग अभी देख रहे हो भाई मैं पूरी कंडीशन दिखा रहा हूँ आपको अपनी फ़ोन की, एकदम मिंट कंडीशन, एक सिंगल स्क्रैच इन the पूरे फ़ोन पे। तो मैंने जो है वो दोबारा से सबमिट कर दिया इनके पास फ़ोन, और सॉल्यूशन करने की जगह इन्होंने मुझे 64,000 रुपये का जो बिल है वो मेरे हाथ में दे दिया, और उसकी लाइव पूरी रिकॉर्डिंग मैंने की है। और भाई वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और पूरी लाइव रिकॉर्डिंग सुन के जाओ और देखो कैसे इनका सपोर्ट काम करता है।
बस सर बढ़िया, बताइए कैसे हैं सर?
जी, मैं भी बहुत अच्छा हूँ सर। देखिए, जैसा कि आपने उस दिन बोला था कि इसको थोड़ा फर्दर चेक कराइए सर, आपके कहने पे मैं फर्दर भी चेक किया।
Okay.
End of the day वही रिस्पॉन्स है सर इसमें, एंड ऑफ the day वो पेड सर्विसेज आ रहा है।
पेड सर्विस आ रहा है, मतलब इश्यू क्या है वो बताइए ना सर।
इशू के लिए सर वो सर्विस सेंटर पे जब आप अपना डिलीवरी रिपोर्ट कलेक्ट करेंगे तभी पता चल पाएगा सर। इश्यूज हमारे पास एग्जैक्ट इंटरनल इश्यूज में यहाँ दिखाए हैं कि इंटरनल कुछ डैमेज है। इंटरनल डैमेज में कई सारे चीज़ आते हैं, जो कि उस दिन भी मैं एग्जांपल बताया था।
सर एग्जाम्पल नहीं जानना ना मुझे सर, सुनिए सुनिए, मुझे एग्जाम्पल नहीं जानना ना मुझे।
और
64,000 का अगर आप लोग बिल दे रहे हैं तो मुझे ये तो पता होना चाहिए ना मुझे इश्यू क्या है फोन में।
जी वो तो सर सर्विस
अगर देखो, सुनो सुनो, अगर इंटरनल कोई एरर है तो वो तो आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना वारंटी में। अगर बाहर से टूटा होता या कुछ गिरा होता या स्क्रैचेस या कहीं से भी कुछ डैमेज होता, वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी। तो वारंटी का मतलब क्या हुआ? अगर बाई चांस कोई, मेरे को तो कुछ पता ही नहीं चल रहा, आप लोग तो सीधा सीधा बिल दे रहे हो मेरे को।
सर्विस सेंटर वालों ने तो मना कर दिया, हमारे पास कुछ नहीं है जी, आप सर्विस ऊपर एप्पल सपोर्ट से बात करो।
क्या एप्पल सपोर्ट में सर देखिए, जो भी हमारे पास टेक्निकल कंसर्न्स रहता है उसमें हम डेफिनेटली पूरा हेल्प कर पाते हैं, बट जब सर्विस सेंटर की बात आती है एक हार्डवेयर स्कोप ऑफ सपोर्ट में, तो हमारे पास लिमिटेड एक्सेस रहता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि दोनों ऑर्गेनाइजेशन अलग है, दोनों सेम ही है। बट इस केस में सर जब आप डिलीवरी रिपोर्ट कलेक्ट करते हैं प्रोडक्ट का, तभी आपको फाइनल चीज़ें वहाँ पे पता चल पाती हैं सर।
सर मैं सर्विस सेंटर फोन कर रहा हूँ तो वो लोग कह रहे हैं आप लोग बताएंगे, आप कह रहे हो कि वो लोग बताएंगे। मेरे को अगर फोन में कोई टूटा फूटा होता, हल्का फुल्का या कुछ भी होता है, गिरा भी होता आज तक एक बार भी फोन, तो मैं समझता कि भाई चलो मेरी तरफ से कोई एरर है। फोन बिल्कुल फिट एंड फाइन है। इंटरनल एरर के नाम पे मतलब अगर आप लोगों से ठीक नहीं हो रहा तो आप लोगों ने कह दिया इंटरनल एरर है, तो उसमें मेरी क्या जिम्मेदारी हुई? अगर टूटा होता तो मैं समझ सकता था कि भाई मेरी गलती की वजह से हुआ है कुछ। मेरी कहाँ पे गलती है सर, मेरे को वो जानना है। मैंने मैंने अगर 72,000 रुपीज खर्च किए हैं इस फोन के ऊपर, तो मेरी कहाँ गलती हुई है वो जानना है ना मुझे।
सर देखिए, एग्जैक्ट जैसे आप पूछ रहे हैं पर्टिकुलर कौन सा कंपोनेंट हिट हुआ है, कौन सा कंपोनेंट इफेक्ट हुआ है, वो चीज़ मैं यहाँ से नहीं चेक कर पाऊंगा सर।
हम्म।
अगर हमारे पास ऑप्शन रहता तो।
तो भाई इतनी गंदी सर्विस, मतलब इनको कुछ पता ही नहीं है भाई। मेरी डिवाइस में कुछ एरर आ गया है, 64,000 का बिल दे रहे हैं, लेकिन ये मुझे ये बताना भी नहीं चाहते कि भाई उसके अंदर एरर कौन से कंपोनेंट में आया है। मतलब ये चाहते कि मैं 64,000 रुपये पे कर दूं इनको 70,000 के अलावा, और ये मुझे बताएं भी ना कि मेरी गलती क्या है और यहाँ पर कौन सा जो पार्ट है वो डैमेज हुआ है। तो गाइस 3 दिन के बाद मैं यहाँ पर जो है वो अपना डिवाइस कलेक्ट कर पाऊँगा, क्योंकि वो बैंगलोर से वापस आ पाएगा। उसके बाद गाइस जो भी आगे मुझे अपना जो डिवाइस है वो सही होकर मिलेगा या नहीं मिलेगा मुझे नहीं पता, लेकिन गाइज आप लोग ज़रूर जो है वो एप्पल के डिवाइसेस लेने से पहले 4 बार सोचना, क्योंकि भाई सर्विस इतनी घटिया और भाई इतने महंगे डिवाइसेस के इतने महंगे जो है बिल्स मिल रहे हैं हमको कि भाई हम उसको कैसे पे करेंगे। तो एट the end मुझे लग रहा है कि मुझे कंज्यूमर कोर्ट में ही इनके खिलाफ एक कंप्लेंट डालनी पड़ेगी। तो आगे का जो भी अपडेट होगा गाइज वो जानने के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, ताकि आपको भी पता चले कि भाई ये एट the end सही हो पाएंगे और आपके साथ कोई ऐसी इशू आ जाता है तो क्या करना चाहिए। तो गाइज मिलता हूँ आपको एक नई वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अलविदा, गुड बाय, टेक केयर।